तो मैंने यहाँ पर टेच्च किया वहाँ पर फैन घूमना स्टार्ट हो गया है और ग्राफिक कार्ड का भी फैन घूम रहा है अभी और यह देखे स्क्रीन पर जो है आ गिया है और यहाँ पर कोई भी PCI का एरर बगारा कुछ नहीं सो कर रहे है तो यह कार्ड जो है सक्सेस् को कभी कभी डिस्प्ले आ जाता है जब डिस्प्ले आता है तो PCI कनेक्टर का एक एरर आता है मैं एरर जो है डिस्क्रीप्शन बॉक्स में मेंसेन कर दूंगा तो हम लोग अलोबर इंडिया में लैप्टॉप डेक्स्टॉप और ग्राफिक कार्ड का रिपेरिंग करते हैं मेरा जो चैनल है या ग्राफिक कर्ड का मेंली काम करने के लिए मैंने बनाया है आप लोग जो वीडियो देख रहे हैं उन लोग में एक ही बात बोलूँगा फ्लीज सब्सक्राइब कीजिए आप लोग वीडियो देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते हैं और कोई भी काड अगर भेजना है तो डेस्क्रिप्सेन में और स्क्रीन पर दिये गया कॉंटेक नामबर पर वाट्साप कीजिए या फोन कीजिए कमेंट मत कीजिए क्योंकि कमेंट का रिप्लाई मैं नहीं दे पाता हूं उतना टाइम नहीं मिलता है तो मैं सबसे पहले काड को खो महीं लग रहें पिर भी मैं अपना हिसाब से जो है इसको एक बार करता हूँ चेक करता हूं और चलिएर करता हो वीडियो तो चलिए देखते हैं इसको किसा से रिप्ययर किया जा सकता है अगर आप कोडियर का मद्दम से हम लोग को कार्ड भेजेंगे तो हम लोग आपका कार्ड रिप्यार करके कितना estimate खर्चा हुआ है वो पहले आपको बताएंगे और आपको सही लगे तब ही आप कराई आगा और अगर रिप्यार नहीं होता तो कोई भी चार्ज नहीं लगता स कोडियर का जो ट्रांस्पोर्टेशन का चार्ज है आपको ही देना पड़ेगा तो मैं कार्ड को जो है खोल लेता हूं खोल के जो है इसको अच्छे से एक बात चेक करता हूं चेक करने का बाद देखता हूं कि कोई आईसी वेगरा खराब होगा जिसके वज़े से जो है PCI क नहीं कर पा रहा है तो इसको सॉल उम्हेद करता हूं मैं कर दूंगा आराम से वीडियो में तो वीडियो में बने रहिए और कस्टमर बहुत दूर से भेजा है यह काड तो आप लोग भी जो है इस तरह से काड भेजेंगे तो अपना डीटेल पूरा सेयर कीजेगा तकि हम चोन Supreme जो हुआ लुग होरा है कि क्या प्रॉबलम हो रहा है क्या कुछ हो रहा है काड में बहुत सारा स्क्रूस को में क्खोल लेता हूं वीडियो में दिखाने कर thing call जाना हो सके इस तरह का problem को मैं solve कर पाऊं तो धन्य बाद अब वीडियो पर बने रहे हैं जी यहां पर जो एक चीप है वो crack कर गया है PCI Slot का ठीक पीछे जो कंट्रोल करता है यह जो चीप है यह उपर से विजुएली दिख रहा है कि इसमें एक छेद हो गया है तो मैं चीप जो है इसका रिप्लेस करके एक बार कार्ड को डिस्प्ले के लिए चेक करता हूँ और चेक करने का बाद पता चलेगा कि यह ग्राफिक कार्ड जो है यह डिस्प्ले बना रहा है कि नहीं कि इसको सबसे पहले मैं एक बार रिप्लेस करता हूँ ब्लोर से नॉर्मेली हो जाएगा यह आईसी जो है रिप्लेस यह जल चुका है और जिसवाए से PCI connector का problem हो रहा है तो सबसे पहले मैं यह जो IC है इसको थोरा सा पेस्ट लगा के जो है इसको एक बर उठा के दूसरा अगर प्रफली डिस्प्ले आ जाएगा तो बहुत ही अच्छा है और अगर डिस्प्ले नहीं आता तो फिर में नो डिस्प्ले कंडिशन पर इसको चेक करूँगा तो PCI का जो एरर है वह वह सौल्व होने से अच्छे से काम करेगा क्योंकि डिस्प्ले कभी-कभी आ रहा है त तो मैं इसको रिप्लेश करकर जो है इसको और दूसरा चीp बैठा लेता हूँ तो चिप जो है वो रिप्लेस में कर दिया हूँ इसमें ज्यादा मेहनत मुने को करना नहीं पड़ा है क्योंकि चिप मुझे जो हैं आखों से दिख रहा था कि उसमें थोरा सा जलने का निशान आ गया है क्रैक कर गया है तो इसको जो है मैं बोर्ड पे लगाऊंगा बोर्ड पे लगा कि मैं टेस्ट करूँगा थोरी दर मैं इसको ठंडा होने के लिए छोड़ रहा हूँ मैंने चिप को रिप्लेस कर दिया है और इसको जो है आप मैं असेंबल करूँगा असेंबल करके बोर्ड में लगा कि एक ब झाल झाल तो चिप गुष्ट loin को ने का बाद है यह हैं मदर बोर्ड को भोड़ पे aćनकर दिया हूं और इसको जो है पावर अंड करता हूं पाव अन मैंने यह से कर दिया और पावर अन करने का बाद जो है यहां पर लाइट आ जाना चाहिए एक सेगेंड मैनने सबनическая कनेकटर वह इसको जो है पावर उन करता हूं पावर उन करने का बात जो है इसको देखता हूं कि डिस्पली आ रहे की नहीं तो बोट जो है वह ऑन हो गया है अभी कार्ड में फैन बगर्ण है कुछ नहीं लगाया हूं और यह जो है बराबर डिस्पली आ गया है यह देखिए PCI connection का भी कोई error नहीं दिखा रहा है कस्टमर का बायोस में PCI connection का error आ रहा था तो मैं इसको card को assemble करके फिर चेक करूँगा यह जो connector है यहां से घूमता हुआ जो है स्कीन का पीछे जा रहा है और मैं इसको एक बार चेक करता हूँ मेरा हाथ से connector हील रहा है तो मैं इसको एक बार चला के देखूंगा उसका बाद assemble करके भी आपको टेस्टिंग दे दूँगा और यह जो दूसरा card है यह खुला हुआ है आप लोग आराम से देख सकते हैं तो मैं इसको जो है फटा-फट monitor का पिछे जा रहा है और एक और hda यह जो एक और वीजिये केविल है यह खुला हुआ है कोई कोई कर्ड में जो है वीजिये पोट रहता है तो उस बैस यह लगा हुआ रहता है इसको मैंने खूल के रखा है आप लोग देख लिए यहां से घूमता हुआ यह जो केविल है यहां तक जा रहा है और यह monitor पर connected है मैंने power भी दे दिया हूँ board में जो है line आ गया है तो मैं इसको जो है एक बार on करता हूँ board को और देखता हूँ कि display आ रहा है कि नहीं display आ जाते तो बहुत अच्छा है तो मैंने यह पर touch किया वहां पर fan घूमना start हो गया है और ड्राफि यह अच्छा लगे तो मुझे subscribe कीजिएगा और अगर आपको laptop, desktop या graphic card का repair कराना है all over India से तो कोडियार का थुरू आप भेज सकते हैं यह जो card है यह भी बहुत दूर से ही आया है तो इसको हमने repair किया है तो screen पे contact detail दिया हुआ है उसमें contact कीजिए comment मत कीजिए क्योंकि comment कर reply क करके जो है customer से बात कर पाना possible नहीं हो पाता है आप WhatsApp कीजिए या फिर हम लोग को call कीजिए हम लोग जो इसका पूरी support देंगे साथी साथ जो हम लोग repair करके दो एक दिन टेस्टिंग करके customer को देते हैं तो वो भी आपको मिलेगा मैं X को एक बार off करके on करता हूं मैंने यहा स्क्रीन पर अगर आप देखेंगे तो बराबर स्क्रीन आ रहा है और कोई भी एरर नहीं आ रहा है जो PCI का एरर आ रहा है तो वह भी नहीं आ रहा है डिस्प्ले वान सॉट में बन रहा है तो यह जो काड़ यह successfully repair हो चुका है धन्यवाद वीडियो को देखने के लिए हिंद चैवारत